दोस्तों, मैंने अपनी पिछली वीडियो में शीघ्र पतन में बरगद के दूध का इस्तेमाल बताया था, जो कि बहुत ही कारगर योग है। पर फिर भी बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें बरगद का दूध रोज़ाना नहीं मिल पाता है, उनके पास समय नहीं है या फिर वो बरगद के दूध को इस्तेमाल करने में असमर्थ है। तो उन लोगों को मैं अपनी इस वीडियो में बताऊंगा कि वो बरगद के फलों का इस्तेमाल करके कैसे शीघ्र पतन, स्वपन दोष, दांत गिरना, वीर्य में शुक्राणुओं की कमी जैसी समस्या को आसानी से ठीक कर सकते हैं, जो कि बहुत ही सरल व असरदार योग है। इसके लिए आप बरगद का पका हुआ लाल रंग का फल वृक्ष से तोड़िए और ध्यान रखें धरती पर गिरा हुआ फल ना ले और इसे लोहे की किसी भी प्रकार की वस्तु से स्पर्श ना करें। अब इन फलों को किसी साफ सुथरे कपड़े पर फैलाकर छांव में सुखाएं। फल को हवादार स्थान पर सुखाना चाहिए, वरना फल बिगड़ जाता है। सूखने के बाद इन्हें हाथों से मसलकर खूब बारीक कर ले या खरल में बारीक कीजिए और इनके बराबर वजन में पिसी हुई धागे वाली मिश्री मिला ले और इन्हें किसी अच्छे साफ सुथरे चीनी के बर्तन में रख दे और रोज़ सुबह शाम गुनगुने दूध के साथ एक छोटी चम्मच लगभग छः ग्राम की मात्रा का सेवन करें। जिनको शीघ्र पतन की शिकायत है उनके लिए यह चमत्कारिक औषधि है। शीघ्र पतन इसके प्रयोग से ठीक हो जाता है। वीर्य विकार नष्ट करने के लिए यह एक अद्भुत औषधि है। वीर्य में संतान उत्पन्न करने वाले तत्व उत्पन्न कर गर्भ स्थित करने का इसमें विशेष गुण है। केवल वीर्य की कमजोरी के कारण जिनके यहाँ कमज़ोर संतान होती है या कमज़ोर वीर्य के कारण गर्भ में संतान हट जाती है, तो उस समस्या में पति पत्नी दोनों ही इस औषधि को दो महीने तक जरूर प्रयोग करें। शर्तियाँ बलवान गोरे रंग के संतान होगी। साथ ही जिन पुरुषों का व महिलाओं को शारीरिक कमजोरी की शिकायत है वह इसका बेझिझक प्रयोग कर सकते हैं एवं लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों, बरगद के फल की यह जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें और अगर आपका कोई भी सवाल या तर्क है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।